हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है। फ्रेंड्स, आज गुणनखंड करना सीखेंगे। ये गुणनखंड का जो पार्ट नंबर टू है, इसके पहले आपको पार्ट वन अपलोड कर दिए हैं, जिसमें आपको बेसिक लेवल से गुणनखंड करना आपको समझाए हैं। ठीक है फ्रेंड्स, ये इसका पार्ट नंबर टू है। इसमें आपको बेसिक लेवल से इसको भी समझाएंगे कि इसमें किस प्रकार से गुणनखंड किया जाता है। चलिए फ्रेंड्स स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स देखिए, आपके सामने पहला क्वेश्चन है कि यक्स कोष्ठ में यक्स माइनस दो धन तीन कोष्ठ में यक्स माइनस दो, इसका आपको गुणनखंड करना है। देखिए फ्रेंड्स, आपको पहले पार्ट में एकदम बेसिक लेवल से समझाएं कि गुणनखंड किस प्रकार से किया जाता है। ये इसका पार्ट नंबर टू है। देखिए फ्रेंड्स, इसमें क्या करते हैं कि देखिए कहीं पे भी आपको इस प्रकार से लिखा मिल जाए, इसका मतलब ये होता है कि इसमें गुणनखंड करने का मतलब होता है कि देखा जाता है कि दोनों में क्या कॉमन है। जो दोनों में उभयनिष्ठ होता है, अर्थात जो कॉमन होता है उसको एक मतलब बाहर निकाल लेते हैं। देखिए फ्रेंड, जैसे यहाँ पे यक्स माइनस दो देख रहे हैं इस वाले पद में, ठीक है, देखिए यहाँ पे इस वाले पद में यक्स माइनस दो देख रहे हैं, फिर इस वाले पद में भी क्या मिल रहा है, यक्स माइनस दो, यानी कि इसमें देख रहे हैं यक्स माइनस दो भी शामिल है, इसमें भी यक्स माइनस दो शामिल है। जो दोनों में शामिल होता है उसको हम बाहर लिखते हैं, यानी कि उसको कॉमन बोलते हैं, अर्थात उसको उभयनिष्ठ बोलते हैं। देखिए फ्रेंड्स, इसको लिखते हैं तो यक्स माइनस कितना लिखेंगे, दो लिखेंगे, ठीक, अगला कोष्टक बनाएंगे। ठीक है, देखिए फ्रेंड्स, आपको जो इन दोनों पद में बच क्या रहा है, तो यक्स माइनस दो बाहर निकालें तो यहाँ पे आप बोलेंगे कि यक्स बच रहा है, तो यहाँ पे यक्स लिखेंगे, यहाँ पे धन का चिन्ह है तो धन का देंगे। और यहाँ पे देखिए इन दोनों में क्या यक्स माइनस दो बाहर निकालें तो बच क्या रहा है यहाँ पे तीन, यहाँ पे तीन रख लेंगे। देखिए फ्रेंड्स, यही जो यक्स माइनस दो एक कोष्ठ में यक्स प्लस तीन, यानी कि जो ये आपका आ रहा है यही फ्रेंड्स क्या है आपका गुणनखंड हो गया और यही आपका आंसर आया है। ठीक है, तो फ्रेंड्स देखिए कितना सिंपल है। चलिए इसको दो तीन एग्जाम्पल से अलग अलग प्रकार से जो क्वेश्चन बन सकते हैं इससे उन सभी क्वेश्चन को देखते हैं। तो आपका आपके सामने अगला प्रश्न है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या है कि सात कोष्ठ में ए माइनस चार धन सात कोष्ठ में चार माइनस ए, इसको हल करना है। तो देखिए फ्रेंड्स, इसको हल करने से पहले क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़ा जाता है और ध्यानपूर्वक देखा जाता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे आप जब देख रहे हैं कि सात कोष्ठ में ए माइनस चार है धन सात कोष्ठ में चार माइनस ए है। यहाँ पे पहले देखिए इसको लिखने का तरीका देख लीजिए फ्रेंड्स, आपको बेसिक लेवल से एकदम पार्ट वन बता चुके हैं, उसमें जाके आप देख सकते हैं। इसको लिख सकते हैं एक सात गुणे ए माइनस चार, इस प्रकार भी लिख सकते हैं, धन सात गुणे कोष्ठ में चार माइनस ए लिख सकते हैं। ठीक, अब देखिए फ्रेंड्स, अभी गुणनखंड करने का मतलब होता है कि उन पदों को बाहर निकाला जाता है जो दोनों कामन दोनों पदों में शामिल होता है। देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे सात है आपका और यहाँ पे सात है, इसको क्या करेंगे आप कि यहाँ पे सात बाहर निकालेंगे, यानी कि ले लेंगे और देखिए यहाँ पे गुणा का चिन्ह देंगे। ठीक, अब देखिए फ्रेंड्स, आप थोड़ा सा बड़ा कोष्टक बना लीजिएगा। यहाँ पे आपको बच रहा है कोष्टक में एक ए माइनस चार बच रहा है, तो ए माइनस चार लिखेंगे, यहाँ पे धन का चिन्ह है तो धन का लिखेंगे। और यहाँ पे देखिए फ्रेंड्स क्या है यहाँ पे चार माइनस ए बच रहा है, ठीक है, और कोष्टक बंद कर लेंगे। देखिए फ्रेंड्स आपको डाउट एक चीज़ हो रहा होगा कि यहाँ पे ए माइनस चार लिखा है और चार माइनस ए लिखा है, ये दोनों भी तो समान है, लेकिन इसको क्यों कॉमन नहीं लिया गया है। तो फ्रेंड्स देखिए यहीं पे आपको समझना है, ए माइनस यहाँ पे चार लिखा है, लेकिन जो यहाँ पे लिखा है चार माइनस ए लिखा है, जो एक दूसरे से एकदम डिफरेंट अलग है। यहाँ पे देखिए ए में से चार घटाया गया है, लेकिन इस वाले क्वेश्चन में देखिए कि चार में से ए घटाया गया है, इसलिए ये दोनों अलग है, ठीक है। एक ये दोनों आपस में पद जो है ए माइनस चार, चार माइनस ए, ये दोनों आपस में बराबर नहीं, इसको बराबर मत समझिएगा, ठीक है। बराबर रहा होता तो हम कॉमन ले लिए होते, लेकिन बराबर नहीं है, इसमें सात कॉमन है तो सात लिए हैं, कोष्टक बना के इसको लिख लीजिए। देखिए अब अगला स्टेप में क्या करना है कि यहाँ पे सात है तो सात लिखिए, यहाँ पे गुणा का चिन्ह दीजिए। देखिए अब ये ए माइनस चार है तो ए माइनस चार लिखिए, धन का चिन्ह है तो धन का लीजिए, कोष्टक तोड़ दीजिए, चार माइनस ए कर लीजिए, अब कोष्टक बनाइए। देखिए फ्रेंड्स अब क्या हो रहा है कि यहाँ पे आप ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पे देखिए चार में से चार जगह जीरो हो जाएगा, ए में से ए जाएगा जीरो हो जाएगा। देखिए चार में से चार गया जीरो, मतलब ए में से ए गया जीरो, ठीक है। तो यहाँ पे आप फ्रेंड्स क्या लिखेंगे कि सात गुणे, अब देखिए यहाँ पे कोई मतलब कुछ बच रहा है नहीं, तो आप कहेंगे जीरो बच रहा है। तो देखिए सात का जब जीरो में गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा फ्रेंड्स, जीरो। तो फ्रेंड्स देखिए यहाँ पे आपका कोई गुणनखंड नहीं हुआ, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा फ्रेंड्स, आपका जीरो आएगा। तो इतना ध्यान रखिएगा। चलिए अब अगले क्वेश्चन को हल करके देखते हैं कि अगला क्वेश्चन आपका क्या दिया है, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये आपका अगला आपका अगला प्रश्न है। फ्रेंड्स देखिए ऊपर आपको दो सवाल एकदम बेसिक कंसेप्ट बता बता चुके हैं, ये थोड़ा उससे डिफरेंट है। और देखिए इसको किस प्रकार से लगाएंगे। देखिए फ्रेंड्स जब इसको लगाना है तो अभी देखिए डी माइनस सात पे होल स्क्वायर है ना, तो इसको आप क्या करेंगे दो बार लिखेंगे। देखिए इसको लिखिए डी माइनस सात स्क्वायर का मतलब है कि दो बार गुणा किया जाता है, ठीक है। इस प्रकार लिख लेंगे, धन का चिन्ह है धन का दीजिए। देखिए सात गुणे लिख सकते हैं इसको डी माइनस सात लिखेंगे, ठीक। अब देखिए बाद इतना लिखने के बाद क्या करेंगे कि इन दोनों पद में देखिए एक पद तो ये हुआ आपका, एक पद ये हुआ और बीच में धन का चिन्ह है, इसमें से देखिए आपका कॉमन क्या है। देखिए यहाँ पे ध्यान देंगे डी माइनस सात इसमें भी है और डी माइनस सात इसमें भी है, यानी कि इन दोनों में कॉमन क्या है, डी माइनस सात। यहाँ पे क्या लिखेंगे कि डी माइनस सात कोष्टक बनाएंगे, गुणा का चिन्ह देंगे, अब थोड़ा बड़ा कोष्टक बना लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद देखिए फ्रेंड्स क्या है, आपको इस वाले पद में बच क्या रहा है, तो यहाँ पे बताएंगे फ्रेंड्स डी माइनस सात बच रहा है, ये वाला पद बचा, धन का चिन्ह है यहाँ पे धन का देंगे, और यहाँ पे सिर्फ सात बच रहा है तो धन सात लिखेंगे, कोष्टक बंद कर लेंगे। अब अगला स्टेप देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे डी माइनस सात है, गुणा का चिन्ह, कोष्टक हटा लीजिए, देखिए डी माइनस सात धन सात, ठीक। देखिए सात में से सात जाता है जीरो, यानी कि जब दोनों बराबर होता है प्लस माइनस में होता है, दोनों को आपस में काट देते हैं, जो कि ऊपर आपको समझाए हैं अभी, ठीक है। अब देखिए फ्रेंड्स आपको बच क्या रहा है, डी माइनस सात बचेगा, गुणा का चिन्ह, और बच क्या रहा है यहाँ पे डी बच रहा है, ठीक। जब डी बच रहा है तो इसको इस वाले पद को आगे लिख सकते हैं ना, ठीक है, डी कोष्ट में डी माइनस सात, यही फ्रेंड्स आपका क्या हो जाएगा यहाँ पे गुणनखंड हो जाएगा, ठीक है। देखिए फ्रेंड्स इस प्रकार से सिंपल तरीका से गुणनखंड किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। फ्रेंड्स अभी भी किसी क्वेश्चन में आपको डाउट होता है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, उसके बारे में आपको ज़रूर बताएंगे। तो फ्रेंड्स आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।